हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। मैं हरिप्रिय पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में सीडीपी हिंदी और पर्यावरण अध्ययन के नब्बे प्रश्नों की। ठीक है, आपका जो पेपर है 28 नवंबर 2021 को होने वाला है। तो उम्मीद करता हूं आपकी तैयारी हिंदी, EVS और बाल विकास में जो है कंप्लीट हो चुकी होगी। ठीक है, तो देखते हैं आप लोग नब्बे में से कितने प्रश्न सही करते हैं। बाकी आपको अग्रिम बधाई और आशा करता हूं कि आपका पेपर जो है, जो भी मैंने आपको पढ़ाया है बाल विकास, हिंदी, ठीक है, और EVS में, वो आपको एग्ज़ाम में मिलेगा। अगर आप नब्बे में से सत्तर प्लस सही कर रहे हैं तो आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी है। जो क्वेश्चंस होंगे इसमें वो सिंपल भी होंगे यानी आसान होंगे और जो है डिफ़िकल्ट भी होंगे। ठीक है, तो शुरू करते हैं बिना समय गवाए हुए। पहला प्रश्न हमारा, समायोजन से तात्पर्य स्वयं का विभिन्न परिस्थितियों में अनुकूलन करना है ताकि संतुष्ट किया जा सके। तो इसका जवाब होगा आवश्यकताओं को। डी वाला ऑप्शन सही है। नब्बे प्रश्न है और इस प्रकार से करिएगा कि लगे कि हाँ जो है एग्जाम में बैठ करके कर रहे हैं। निम्न में से कौन सा व्यवहार भावनात्मक बाधा को प्रदर्शित नहीं करता है? बताएं आप लोग क्या जवाब होगा इसका। ये होगा शालीनता। देखिए मैं ऑप्शन नहीं पढ़ूंगा, मैं केवल प्रश्न पढ़ूंगा। अगला, सकारात्मक दंड का निम्न में से कौन सा उदाहरण है? क्या होगा इसका जवाब? इसका जवाब होगा मित्रों के द्वारा उपहास। ये सकारात्मक दंड का उदाहरण है। ठीक है, पहला ऑप्शन आपका इसमें सही है। प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से, प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? वीडियो अनुरूपण, प्रदर्शन, स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव या उपरोक्त सभी। प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? बताएं आप लोग किसे बेहतर मानेंगे। क्या होगा इसका जवाब? सोचिए और बताइए इसका क्या जवाब होगा। पांचवा प्रश्न है आपके सामने, यशोवार थ्योरी निम्न में से किसने दिया? स्किनर, रूसो, वुडवर्थ या थॉर्नडाइक। तो चौथे में आपका ऑप्शन सही होगा स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव, और यशोवार थ्योरी दिया है वुडवर्थ ने।
अगला है आरटीई एक्ट 2009 में निर्दिष्ट किया गया है कक्षा एक से पाँच तक यदि प्रवेश दिए गए विद्यार्थियों की संख्या 200 से अधिक है तो विद्यार्थी और अध्यापक का आवश्यक अनुपात होना चाहिए। 30 बच्चों पर एक अध्यापक, 40 पर एक अध्यापक, 45 पर एक अध्यापक या 50 पर एक अध्यापक। तो ये होगा 40 पर जो है एक अध्यापक। संपूर्ण भारत देश में आपका आरटीई एक्ट 1 अप्रैल 2010 को लागू हुआ था। ठीक है, अगला है छः से चौदह वर्ष की अवस्था में बालक रुचि लेना प्रारंभ करते हैं धर्म में, मानव शरीर में, यौन संबंध में या विद्यालय में। तो ये होगा विद्यालय में। निःशक्त बालकों की शिक्षा के लिए प्रावधान किया जा सकता है। बताएं आप लोग क्या जवाब होगा इसका। ये होगा समावेशित शिक्षा के द्वारा। कुछ लोगों का कहना है कि जब बच्चों को या बालकों को गुस्सा आता है तो वह खेलने के लिए चले जाते हैं जब तक कि पहले से अच्छा महसूस नहीं करते हैं। उनके व्यवहार में कौन सा प्रतिरक्षा तंत्र प्रतिलक्षित होता है? प्रक्षेपण, विस्थापन, प्रतिक्रिया या उदात्तीकरण। बताएं आप लोग इसका क्या जवाब होगा। इसका जवाब होगा आपका विस्थापन। किसी उद्दीपन के निरंतर दिए जाने वाले, किसी उद्दीपन के निरंतर दिए जाने से व्यवहार में होने वाला अस्थायी परिवर्तन कहलाता है। अभ्यस, अभ्यस्ता, अधिगम, अस्थायी अधिगम या अभिप्रेरणा। क्या होगा इसका जवाब? इसका जवाब होगा अभ्यस्तता। अगला है, निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूलतः किस पर आधारित होती है? शारीरिक शिक्षा कार्यक्रमों के सिद्धांतों पर, शिक्षण पद्धतियों के सिद्धांतों पर, विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर या शिक्षण के समाजशास्त्रीय सिद्धांतों पर। तो ये होगा थर्ड वाला, विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर। अगला है, प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है सृजनात्मक विचार, दूसरों के साथ झगड़ा करना, अभिव्यक्ति में नवीनता या जिज्ञासा। तो ये होगा आपका दूसरों के साथ झगड़ा करना, ये प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। निम्न में से कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं माना जाता है? निम्न में से कौन से कथन को सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं माना जाता है? शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहां अधिगम प्राप्त होता है। सीखना एक व्यापक प्रक्रिया है। सीखना लक्ष्योन्मुखी होता है। अन्य अधिगम भी सीखने की प्रक्रिया है।
तो ये होगा शैक्षिक संस्थान ही एकमात्र स्थान है जहाँ अधिगम प्राप्त होता है। ये जो है सीखने की प्रक्रिया की विशेषता नहीं है, क्योंकि अधिगम जो है कहीं से भी मिल सकता है। अधिगम व्यापक प्रक्रिया है, लक्ष्योन्मुखी होता है, अन्य अधिगम भी सीखने की प्रक्रिया है। एक शिक्षक को अपने विद्यार्थी की क्षमताओं को समझने का प्रयास करना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र इस उद्देश्य के साथ संबद्ध है? शिक्षा समाजशास्त्र, सामाजिक दर्शन, मीडिया मनोविज्ञान, शिक्षा मनोविज्ञान। तो यह है शिक्षा मनोविज्ञान। प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए? पढ़ाने की उत्सुकता, धैर्य और दृढ़ता, शिक्षण पद्धतियों और विषयों के ज्ञान में दक्षता, अतिमानक भाषा में पढ़ाने में दक्षता। तो पढ़ने की, पढ़ाने की उत्सुकता, शिक्षण पद्धतियों और विषयों का ज्ञान, ठीक है, अतिमानक भाषा में पढ़ाने की दक्षता, ये नहीं होंगी। सबसे महत्वपूर्ण है धैर्य और दृढ़ता। प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक को पढ़ाने के लिए धैर्य और दृढ़ता बहुत ही जरूरी है। अगर आप धैर्य खो देंगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी, बच्चे जो है परेशान हो जाते हैं, क्योंकि बहुत बच्चे परेशान हो जाते हैं और बहुत जल्दी जो है आपको परेशान भी करेंगे। तो धैर्य और दृढ़ता होनी चाहिए। अगला है, पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित विद्यार्थी को निचले स्तर के कार्य करने की छूट मिलनी चाहिए कि माता पिता और मित्रों के द्वारा उसे दैनिक कार्यों को करने में सहायता की जानी चाहिए के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए, श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध कराई जानी चाहिए के साथ कक्षा में विशेष व्यवहार किया जाना चाहिए। तो क्या होगा इसका जवाब? पांचवी कक्षा के दृष्टिबाधित बालक के लिए क्या करना चाहिए? तो के साथ कक्षा में सामान्य रूप से व्यवहार किया जाना चाहिए तथा श्रव्य सीडी के माध्यम से सहायता उपलब्ध करानी चाहिए, यानी आपका थर्ड वाला ऑप्शन इसमें सही होगा। अगला, विकास कभी ना समाप्त होने वाली प्रक्रिया है, यह कौन सा कथन कहता है? अंतः संबंध का सिद्धांत, कथन मतलब सिद्धांत, मतलब मान लीजिए यहाँ पर जो है निकल गया मेरे मुँह से। विकास कभी समाप्त होने वाली ना प्रक्रिया है, यह विचार किससे संबंधित है? अंतः संबंध का सिद्धांत, निरंतरता का सिद्धांत, एकीकरण का सिद्धांत या अंतःक्रिया का सिद्धांत। तो यह है निरंतरता का सिद्धांत। संज्ञानात्मक विकास की सबसे बेहतर तरीके से प्रभावित परिभाषित करता है खेल का मैदान, विद्यालय एवं कक्षा, सभागार या घर।
जहाँ बच्चे के संज्ञानात्मक विकास को सबसे बेहतर तरीके से परिभाषित किया जाता है, विद्यालय एवं कक्षा पर्यावरण। सीखने के अंतःदृष्टि सिद्धांत से जुड़े हुए गेस्टाल्टवादी, पावलोव, पियाजे या वाइगोत्स्की। तो ये जुड़े हुए हैं गेस्टाल्टवादी कौन कौन है? वर्दीमर, कोफा, वर्दीमर, ठीक है, कोहलर, लेविन और कोफा। बच्चों की सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता कैसी भूमिका, मतलब माता-पिता को कैसी भूमिका निभानी चाहिए? नकारात्मक, अग्रोन्मुखी, सहानुभूति या तटस्थ। ये ऐसा पेपर है बाल विकास का, मतलब सीटेट बेस्ड भी है और यूपी टेट बेस्ड भी है, ठीक है। अगर आप इसमें 30 में से कम से कम 20 प्लस सही कर रहे हैं तो एग्जाम में भी आप ऐसा अच्छा करके आएंगे। तो बच्चों को सीखने की प्रक्रिया में माता-पिता को अग्रोन्मुखी भूमिका निभानी चाहिए। मन का मानचित्रण संबंधित है बोध या समझ बढ़ाने की तकनीक से, साहसिक कार्यों की क्रिया योजना से, मन का चित्रण बनाने से, मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। तो मन का मानचित्रण है मन की क्रियाशीलता पर अनुसंधान से। डी ऑप्शन आपका सही होगा। निम्नलिखित में से किस अवस्था में बच्चे अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं? किशोरावस्था, प्रौढ़ावस्था, पूर्व बाल्यावस्था या बाल्यावस्था। अपने समवयस्क समूह के सक्रिय सदस्य हो जाते हैं, ये होगा आपका किशोरावस्था, पहला ऑप्शन आपका इसमें सही होगा। अगला प्रश्न है, पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना शुरू कर देता है? मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, संवेदी प्रेरक अवस्था या पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। तो ये होगा औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में जो बच्चा होता है वो अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन शुरू कर देता है। बच्चों में संवेगात्मक समायोजन प्रभावी होता है व्यक्तित्व निर्माण में, कक्षा शिक्षण में, अनुशासन में या उपरोक्त सभी। तो ये होगा उपरोक्त सभी। बच्चे के बौद्धिक विकास के चार सुस्पष्ट स्तरों को पहचाना है कोहलबर्ग, एरिक्सन, स्किनर या पियाजे। तो ये थे पियाजे महोदय। अल्पवयस्क बच्चों के अधिगम में पेरेंट्स की भूमिका होनी चाहिए निषेधात्मक, अग्र सक्रिय, संवेदात्मक या उदासीन। तो ये होनी चाहिए अग्र सक्रिय।
निम्नलिखित में से कौन शिक्षण कुशलता से संबंधित है? श्याम पट पर लिखना, प्रश्नों को हल करना, प्रश्न पूछना या उपरोक्त सभी? ये होगा उपरोक्त सभी। किंडरगार्टन पद्धति है, सभी को पता है फ्रावेल की। यस आर थ्योरी किसने दिया हुआ है? थार्नडाइक, फ्रावेल, स्किनर या पावलोव। यस और R theory, S R theory Thorndike ने दिया है भाई, पहला ऑप्शन सही होगा। R S theory Skinner, S O R theory Woodworth, C R theory Pavlov. परिवार एक साधन है, अनौपचारिक शिक्षा, औपचारिक शिक्षा, गैर औपचारिक या दूरस्थ। तो फैमिली जो है ये कैसा साधन है? ये है अनौपचारिक शिक्षा का। पहला ऑप्शन आपका सही होगा। यहाँ पर आपके तीस प्रश्न समाप्त हुए। बढ़ते हैं हिंदी के MOCK test की ओर। लिखा महेश का संधि विच्छेद होगा महो प्लस ईस, महा प्लस ईस, मही प्लस ईस या मही प्लस ईस। बताएं आप लोग इसका क्या जवाब होगा। बहुत ही आसान सा प्रश्न है, बहुत ही जल्दी हम लोग इन प्रश्नों को समाप्त करेंगे। बी वाला महा प्लस ईस महेश, उद्धरण का संधि विच्छेद होगा, बताएं। तो ये होगा उत प्लस हरण। सावधानी में प्रयुक्त प्रत्यय है ई, ई, धानी या आनी। सावधानी में प्रत्यय होगा सावधानी, ई प्रत्यय, ई। सावधान, सावधान में ना में ई की मात्रा लग गया और सावधानी ई हो जाएगा। पहला ऑप्शन आपका सही होगा, आनी प्रत्यय नहीं होगा। संस्कार शब्द में उपसर्ग है, चार ऑप्शन दिए गए आपको बताना है, सम, सन, शम्स या संस। ये होगा पहला सम। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं हैं? चौदह, पंद्रह, अठारह या बाईस। सभी को पता है बाईस है। ऊष व्यंजन है, ऊष व्यंजन होंगे आपके। चार ऑप्शन है आपके सामने, बताए क्या होगा इसका जवाब। ये आपके ऊष व्यंजन है, ठीक है। तो आपका पहला और डी वाला ऑप्शन सही होगा, ए एंड डी। यार अलावा अंतस्थ व्यंजन है। दुष्कर का शुद्ध वर्तनी है, चार ऑप्शन है, कौन सा सही है? शुद्ध वर्तनी आठवें में सभी को पता होगा क्या होगा, क्षेत्र। दही बड़ा में समास है, तत्पुरुष, अव्ययी, बहुब्रीहि या कर्मधारय।
दही बड़ा में समास होगा, क्या है इसका ऑप्शन से बताएं आप लोग। कर्मधारय होगा। त्रिकोण में समास है द्विगु, द्वंद्व, बहुब्रीहि या तत्पुरुष। तीन कोण द्विगु समास। चम्मच किस भाषा का शब्द है? पुर्तगाली, रूसी, अरबी या तुर्की? तुर्की भाषा का है। रिक्शा बताएं किस भाषा का शब्द है? जापानी। लिखा है यह वह ये वे, यह वह ये वे किस सर्वनाम में आते हैं? निश्चयवाचक, पुरुषवाचक, संबंध या निजवाचक? तो ये आते हैं निश्चयवाचक में। करठ पर्याय किसका है? कौवा, घर चोर या धूर्त? करठ जो है कौवा का है। सची किसका पर्यायवाची है? यति, सतावरी, घरवाली या बल? सची जो है ये सतावरी का पर्यायवाची है। थोक का विलोम शब्द होगा परचून, थाक, थोया या बताएं। थोक का विलोम शब्द होगा परचून। आविर्भाव का विलोम शब्द है अंतर्धान, सुप्त, तिरोभाव या संभाव। तिरोभाव। अंकेक्षक का विलोम शब्द नहीं, अंकेक्षक होगा आय व्यय के आंकड़े की जांच करने वाला, अंगरक्षकों का क्रम निर्धारित करने वाला, अंकों के साथ खेलने वाला, गणना करने वाला। तो ये होगा आय व्यय के आंकड़े की जांच करने वाला। जो ममत्व से रहित हो होगा, ये होगा निर्मम। अंगूठी का नग होने का अर्थ है बहुत सुंदर, छिपा हुआ, बहुत प्रिय, अनुरूप जोड़ा। अंगूठी का नग होना मुहावरे का क्या अर्थ होगा बताएं। अनुरूप जोड़ा होना। अंडे का शहजादा कमजोर व्यक्ति, चालाक व्यक्ति, अनुभवी व्यक्ति या अनुभवहीन व्यक्ति। अंडे का शहजादा अनुभवहीन व्यक्ति। सौ सयाने एक मत का अर्थ है कुछ भी निश्चय न कर पाना, ज़्यादा चालाक बनना, अच्छे विचार में विभिन्नता होना, बुद्धिमानों के विचार एक से होते हैं, यही होगा। शब्द अलंकार नहीं है श्लेष, विप्सा, उपमा या वक्रोक्ति। उपमा जो है ये शब्दालंकार नहीं है। संदेशिन मधुबन कूप भरे अलंकार है रूपक, वक्रोक्ति, अतिशयोक्ति या श्लेष। अतिशयोक्ति।
सिखवत चलत जसोदा मैया, अरब काय करि पानी गहावत, डगमगाए धरनी धरी पैया। ये पंक्तियाँ किसकी हैं? जायसी, सूरदास, कबीर या तुलसी। सूरदास जी की। आहुति रचना है निर्मल वर्मा, कमलेश्वर, मन्नू भंडारी या इलाचंद जोशी। इलाचंद जोशी जी की है। छंद के प्रकार होते हैं दो, तीन, चार, पाँच, तीन प्रकार। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है उत्साह, शोक, हास या रति। रति होगा। गोधूम का तद्भव शब्द है धान, कोना, गेहूं या इनमें से कोई नहीं। गोधूम का तद्भव गेहूं। वर्धकिन का तद्भव है छकड़ा, सावनी, होली या बढ़ई। ये होगा बढ़ई। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारे तीस प्रश्न हिंदी के समाप्त हुए। और हिंदी वैसे भी बहुत जल्दी हो जाती है, बाकी आपका पैराग्राफ आएगा तो कोई दिक्कत ही नहीं है। पाँच का आएगा तो पाँच में पाँचों सही करके आएंगे, मुझे पता है। आप जो है अपनी तैयारी बढ़ते हैं, तैयारी करते रहें भैया, एक दिन रह गया शेष, कुछ पढ़ लीजिए। तो बढ़ते हैं पर्यावरण के साथ। पारितंत्र शब्द का गठन किसने किया या पारितंत्र शब्द किसने दिया? हीकल ने, हम्बोल्ट ने, टेंसले ने या ओडम ने? ये दिया था टेंसले महोदय ने। किसने? पारितंत्र शब्द का गठन टेंसले ने किया था। चिपको आंदोलन किस राज्य से जुड़ा हुआ है? छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार या उत्तराखंड? चिपको आंदोलन उत्तराखंड से जुड़ा हुआ है, आपको पता होगा। बिहार का शोक कोसी नदी को कहते हैं। कुछ पक्षी हमारी तुलना में चार गुना अधिक दूरी तक देख सकते हैं। चील, बाज, गिद्ध, फाख्ता, कौवा, मोर या कौवा, चील, बुलबुल या बाज, कबूतर, तोता। तो ये होते हैं चील, बाज और गिद्ध। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी कैक्टस पौधे के कांटों के बीच अपना घोंसला बनाता है? सगर, कोरा, बया, कलचिड़ी या फाख्ता। कैक्टस पौधों के कांटों के बीच कौन बता बनाता है? ये होता है फाख्ता। विटामिन डी का रासायनिक नाम निम्न में से क्या होता है? रेटिनॉल, बेरी बेरी, थायमिन या कैल्सीफेरॉल। तो सभी को पता है ये होता है कैल्सीफेरॉल। डी ऑप्शन आपका सही है। ठीक है। चिकनगुनिया रोग होता है मक्खी, चूहे, मच्छर या दूषित जल से। तो चिकनगुनिया होता है मच्छर से। भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? पचासी में, पचानवे में, दो हज़ार पाँच या उन्नीस सौ अट्ठानवे में?
भारत में पल्स पोलियो टीकाकरण कार्यक्रम कब प्रारंभ हुआ था? ये उन्नीस सौ पचानवे में प्रारंभ हुआ था। कुनैन नामक दवा प्राप्त होती है मनी प्लांट, सिनकोना प्लांट, नीम या अकोनाइट। कुनैन नामक दवा मिलती है सिनकोना प्लांट से। स्थानांतरित खेती रोका किस क्षेत्र से जुड़ा हुआ है? मलेशिया, ब्राजील, बुंदेलखंड या छत्तीसगढ़? तो यह है ब्राजील से। पिसीकल्चर जुड़ा हुआ है केचुआ पालन, समुद्री जीव पालन, मछली पालन, वन संवर्धन। तो यह है मछली पालन। गुलाबी क्रांति के प्रतिपादक हैं सैम पित्रोदा, विशाल तिवारी, वर्गीज कुरियन या दुर्गेश पटेल। दुर्गेश पटेल। दुग्ध क्रांति के जनक वर्गीज कुरियन। हरित क्रांति के जनक स्वामीनाथन। सोरटर्स रोग होता है कोयला कण से, गन्ना धूल कण, लौह कण या ऊन कण। सोरटर्स रोग होता है ऊन कण से। अवश्रव्य तरंगे होती हैं बीस हजार हर्ट्ज से अधिक, बीस से बीस हजार हर्ट्ज के बीच में, बीस हर्ट्ज से कम या इनमें से कोई नहीं। अवश्रव्य तरंगों की हर्ट्ज होती है कितनी? बीस हर्ट्ज से कम। पराश्रव्य तरंगों की हर्ट्ज जो होती है फ्रीक्वेंसी यानी बीस से बीस हजार हर्ट्ज के बीच में। कैगा परमाणु केंद्र कहाँ है? तमिलनाडु, राजस्थान, गोवा या कर्नाटक? तो यह है कर्नाटक में। क्षुद्र ग्रह पाए जाते हैं बुध और शुक्र, शनि और वरुण, चंद्रमा, पृथ्वी, मंगल और बृहस्पति। मंगल और बृहस्पति के बीच में सबसे गर्म ग्रह है शुक्र, शनि, बुध, मंगल। शुक्र है सबसे गर्म ग्रह। ब्रह्मपुत्र नदी कहलाती है तिब्बत में सांगपो, पद्मा, जमुना या डगमा। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत में कहलाती है सांगपो। राष्ट्रीय झंडा अंगीकृत किया गया है 26 जनवरी 1950, 26 जनवरी, 26 जुलाई 1930, 26 जुलाई 1947, 22 जुलाई 1947। राष्ट्रीय झंडा अंगीकृत किया गया ये था 22 जुलाई 1947 को। वर्ली जनजाति निवास करती है महाराष्ट्र, गोवा, सिक्किम या राजस्थान। तो वर्ली जनजाति महाराष्ट्र में निवास करती है। पहला ऑप्शन आपका सही है इसमें। ऋषि मतंग किस जनजाति से थे? गद्दी, मीणा, भील या नागा? तो ऋषि मतंग थे भील जनजाति से। बाउल लोकनृत्य संबंधित है गोवा, पश्चिम बंगाल, राजस्थान या गुजरात? तो यह है पश्चिम बंगाल से।
बड़ा पानी बड़ा पानी हवाई अड्डा है शिलोंग, गोवा, गुवाहाटी या कोची। शिलोंग में है। किस महाद्वीप में ज्वालामुखी नहीं है? एशिया, यूरोप, ऑस्ट्रेलिया या ग्रीनलैंड? तो ये होगा ऑस्ट्रेलिया। वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम पारित हुआ अस्सी में, बहत्तर में, साठ में या पैंसठ में? वन्यजीव सुरक्षा अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में पारित हुआ। सिमलीपाल राष्ट्रीय पार्क है केरल, गोवा, उड़ीसा या राजस्थान? उड़ीसा में है। सबसे छोटा जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है डिब्रू सैखोवा, सिमलीपाल, मानस या पन्ना? तो ये है डिब्रू सैखोवा। येन मुद्रा किस देश की है? चीन, जापान, रूस या कनाडा? ये मत कहिएगा कि आप जो एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर चुका हूँ। ये प्रश्न आपके लिए इसलिए हैं कि आप जो है चेक कर सकें कि आपको कितना आ रहा है। बाकी समझाने में अगर समझाने लगो तो नब्बे क्वेश्चन में तीन घंटे लग जाएंगे। येन मुद्रा है जापान की। कल्हण पुस्तक किसकी है? मतलब कल्हण ने, सॉरी, कल्हण ने कौन सी पुस्तक लिखी है? राजतरंगिणी, पंचतंत्र, अर्थशास्त्र या मेघदूतम? तो ये लिखा है राजतरंगिणी। विश्व शांति दिवस होता है पाँच जून, ग्यारह जुलाई, बारह अगस्त, इक्कीस सितंबर। नील नदी कहाँ से आती है? यूरोप, अफ्रीका, एशिया या दक्षिण अफ्री अमेरिका? तो उनतीस और तीस के जवाब आपको फटाफट बताने हैं और नब्बे में से कितने प्रश्न आपने सही करे हैं ये भी आपको बताना है। विश्व शांति दिवस होता है इक्कीस सितंबर को। नील नदी कहाँ है? अफ्रीका में। तो आपके नब्बे प्रश्न यहीं पर समाप्त हुए। जितने भी सही करेगा कमेंट, सॉरी कमेंट करके जरूर बताइएगा, ठीक है। मिलेगा आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।